श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, यदि आपके जीवन में, आपके घर में धन का आगमन नहीं हो पा रहा है, यानी कि आपके घर में धन आता तो है लेकिन बहुत जल्द खर्च हो जाता है, यानी कि स्थिर लक्ष्मी का आपके घर में वास नहीं है। साथ ही साथ बहुत सारे लोग हैं जिनके घर में धन का आगमन ही नहीं हो पाता, यानी कि वो मेहनत तो करते हैं लेकिन पर्याप्त धन की प्राप्ति उन्हें नहीं हो पाती, क्योंकि उनका जो भाग्य है वो बहुत ही कमज़ोर है। तो ऐसे दुर्भाग्य को दूर करने के लिए आपको आज का ये उपाय करना चाहिए। ये उपाय विशेषकर धन प्राप्ति का है। ये उपाय आप किसी भी शनिवार के दिन या तो किसी भी अमावस्या के दिन, अमावस्या की रात्रि में ये उपाय कर सकते हैं। देखो, बहुत ही आसान सा उपाय है। देखिए, इस उपाय को करने के लिए आपको लगेगा शहद, आपको लगेगा एक पीपल का पत्ता और साथ में लेना है आपको काले तिल के ग्यारह दाने। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शिव को अगर आप सच्चे दिल से चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना, किस प्रकार से ये दिव्य उपाय आपको करना है। देखो, सबसे पहली बात तो ये है कि पीपल का जो पत्ता है केवल और केवल शनिवार के दिन ही आप तोड़ सकते हैं। अब शनिवार के दिन सुबह आठ से लेकर के शाम को सूर्यास्त के पहले पहले आपको तोड़ लेना है। जब आप पीपल का पत्ता तोड़ेंगे तब आपको भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी से प्रार्थना करनी है कि ये पत्ता मैं ले करके जा रहा हूँ, तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप कर लेना ग्यारह बार, ओम महालक्ष्मी नमः का ग्यारह बार जाप कर लेना और एक पत्ता पीपल का तोड़ लेना, ठीक है। अब आप क्या करना, पीपल के जो पत्ता तोड़ेंगे आप, आपको क्या करना है, ये पीपल का पत्ता ले जाना है भगवान शिव के मंदिर में, साथ में लेकर के जाना है थोड़ा सा शहद और उसके साथ में लेकर के जाना है ग्यारह काले तिल के दाने। देखो, काले तिल के दाने भगवान शिव को प्रिय हैं, भगवान विष्णु को प्रिय हैं, शनिदेव को प्रिय हैं। तो इससे शनि दोष से, तो इससे शनि से जुड़ी कोई भी समस्या है वो भी दूर होती है। भगवान विष्णु भी प्रसन्न होते हैं। अगर भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं तो धन की देवी माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है, साथ ही साथ भगवान शिव को ये अत्यधिक प्रिय हैं। तो इसीलिए आप क्या करेंगे, काले तिल लेंगे। ये सामग्री लेकर के आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है। आपको साथ में लेना है एक स्टील के पात्रे के अंदर दो चम्मच कच्चा दूध, थोड़ा सा जल, ठीक है, और एक तांबे के पात्र के अंदर आपको जल लेना है। ये सारी सामग्री लेकर के आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है। सुबह से लेकर के रात्रि तक जब आपकी इच्छा हो तब ये उपाय कर सकते हैं, लेकिन अगर रात्रि में करते हैं तो सर्वोत्तम होता है। रात्रि में यानी कि सूर्यास्त के बाद क्या करेंगे, ये एक पीपल का पत्ता, पीपल का पत्ता लेना और पीपल के पत्ते में जो चिकनी वाली साइड है ना, इस चिकनी वाली साइड पर आपको पूरा शहद लगा देना है, अच्छे से बिल्कुल शहद लगाना, ठीक है। अब शहद लगाने के बाद आपके पास जो ग्यारह काले तिल के दाने हैं, वो काले तिल के दाने आपको पीपल के पत्ते पर जहाँ पर शहद लगाया ना, उसके ऊपर आपको लगा देना है। जो शहद होगा, शहद से काले तिल चिपक जाएंगे, ठीक है। अब ये जो पीपल का पत्ता है ये आपको अर्पित कर देना है शिव जी के ऊपर। शिव जी के ऊपर जैसे अर्पित करेंगे ना आप पीपल का पत्ता, तो काले तिल और शहद है ना नीचे वाले हिस्से में आना चाहिए, जो भगवान शिव को स्पर्श होना चाहिए, ठीक है। खरदूरा वाला साइड जो होगा वो ऊपर साइड होगा, चिकना वाला साइड नीचे होगा। पीपल के पत्ते की जो डंडी है वो जलाधारी की तरफ होना चाहिए। जब अर्पित करेंगे तब आपको ऋण मुक्तेश्वर महादेव का स्मरण करना है।
ऋण मुक्तेश्वर महादेव का स्मरण करना है अगर आपके ऊपर कर्ज ज़्यादा है, ठीक है। साथ ही साथ यदि आपको शनि से जुड़ी कोई समस्या है तो shanishchar Mahadev का स्मरण करना है। देखो अलग अलग नाम है, अलग अलग नाम जपते हैं तो अलग अलग समस्या दूर होती है, ठीक है। और उसके बाद आप क्या करेंगे, जो कच्चा दूध लेकर के आए हैं जिसके अंदर जल है स्टील के पात्र के अंदर, वो आप भगवान शिव के ऊपर अर्पित करना, जो पत्ता है उसी के ऊपर अर्पित करना, ठीक है। पीपल के पत्ते से भगवान शिव का अभिषेक होगा। उसके बाद तांबे के पात्र के अंदर जो जल है वो आपको भगवान शिव के वहीं पर पीपल के पत्ते के ऊपर ही अर्पित करना है। बस इतना सा उपाय करना, आपकी जो भी समस्या है सब दूर हो जाएगी। धन संबंधित कोई भी परेशानियां हैं, किसी भी प्रकार से धन में रुकावटें आ रही है, कोई आपका धन नहीं दे पा रहा है, किसी ने आपसे कर्जा ले रखा है वो आपका धन चुका नहीं पा रहा है, या आपने किसी से कर्जा ले रखा है आप धन चुका नहीं पा रहे हैं, तो ये उपाय आपको किसी भी शनिवार के दिन करना चाहिए। ये उपाय बहुत ही लाभकारी होता है। अगर आपको कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।